Hello and welcome students. So students, हमने क्लास फोर्थ के जो सेवन्थ यूनिट थे, आई I mean mean, जो फोर्टीन चैप्टर्स थे वो हमने कंप्लीट कर लिए हैं। एंड जो हमारा क्लास फोर्थ का एट्थ यूनिट है जिसका फिफ्टीन चैप्टर है अ वाटरिंग राइम्स, यस्टरडे हमने वो भी रीड किया था एंड हिंदी एक्सप्लेनेशन के साथ, ठीक है। तो आज हम इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। इससे पहले हम इस चैप्टर के थोड़े, इस चैप्टर के बारे में थोड़ा रिवाइज कर लेंगे। देखिए, अब वाटरिंग राइम्स में आपको क्या बताया गया था कि किस तरह कब हमें पौधों में पानी डालना चाहिए, फ्लावर्स को पानी देना चाहिए एंड कब हमें फ्लावर्स को पानी नहीं देना चाहिए। देखिए, early morning and evening hours में हमें पौधों को पानी देना चाहिए एंड जब नून डे होता है तब हमें पौधों को पानी नहीं देना चाहिए। नेक्स्ट, अगर देखिए हमेशा पौधों को जब हम पानी देते हैं तो हमें तो हमें क्या करना चाहिए, हमें उनकी जड़ों में पानी देना चाहिए। अगर हम उसकी रूट्स में पानी देंगे तो जो पौधा है हमारा, जो फ्लावर है वो अच्छी तरीके से ग्रो करेगा, ठीक है, अच्छी तरीके से ग्रो करेगा, यही इसमें बताया गया था। सो स्टूडेंट्स, आज हमारे हैं क्वेश्चन आंसर। आज हम करेंगे इसके क्वेश्चन आंसर एक्सरसाइज करेंगे। जैसे क्वेश्चन नंबर स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है। सो स्टूडेंट्स, हम एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, what is the best time to water the plant. पौधों को पानी डालने का बेस्ट टाइम क्या होता है? The best time to water the plants is early in the morning और द इवनिंग आवर्स. जो पौधों को पानी देने का बेस्ट टाइम क्या होता है? अर्ली इन द मॉर्निंग, सुबह सुबह जल्दी, एंड इवनिंग आवर्स में, ठीक है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर सेकंड है, when should we not water the plant. अगर हम पौधों को पानी हमें कब नहीं देना चाहिए? We should not water the plants at noon day. दिन के समय हमें पौधों को पानी नहीं देना चाहिए क्योंकि तब क्या होता है, हमारे पौधों की जो जड़ें होती हैं वो बहुत गर्म होती है एंड सूरज की जो रोशनी होती है वो बहुत हाई होती है, ठीक है। सो, हमारे दो क्वेश्चंस कंप्लीट हुए। अब आता है वर्ड बिल्डिंग। वर्ड बिल्डिंग में लिखा है, देखो कुछ डिसअरेंज वर्ड्स हैं, उसे हमें रीअरेंज, जैसे फ्लावर्स नेम है उन्हें हमें रीअरेंज करके यहाँ पे लिखना है। जैसे फर्स्ट हमारा है स्वीट पी, कुछ फ्लावर्स भी यहाँ पे हैं, स्वीट पी। एंड सेकंड देखिए, सेकंड हमारा है मैरीगोल्ड, ठीक है। थर्ड है जैस्मिन। फोर्थ हमारा हमने यहाँ पे लिखा है लोटस। नेक्स्ट मोगरा, डहेलिया एंड लास्ट क्या है, पैंसी, ठीक है। डिसअरेंज हैं, वर्ड्स अलग अलग दिए गए हैं, सॉरी लेटर्स अलग अलग दिए हैं, आपको उसे उस, उसे रीअरेंज करके यहाँ पे नोट करना है। सो मैंने ये किया है, आप लोग भी इसे नोटबुक में नोट कीजिएगा।
Now next question है do you have a garden at home क्या आपके घर में आपके पास कोई गार्डन है? तो हमने इसका आंसर लिखा yes I have a garden at home मेरे घर में मेरे पास एक गार्डन है। Now next question है name some flowers which grow in your garden और नियर your house कुछ फ्लावर्स के नाम यहाँ पे लिखने हैं जो आपके गार्डन में हो, जो जहाँ आपका गार्डन है वहाँ हो एंड कुछ नियर आपके घर के पास हो। तो हमारे घर के गार्डन में स्पेशली रोजेज एंड मैरीगोल्ड्स हैं, ठीक है, जो आजकल ग्रो कर रहे हैं एंड सन शाइन कर रहे हैं, ठीक है। तो हमने लिखा rose roses marigolds grow in my garden roses and marigold मेरे गार्डन में ग्रो कर रहे हैं। They look lovely in the sunshine सूरज की रोशनी जब इस पर पड़ती है तो बहुत ज़्यादा चमकते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं। Now next question है from where do flowers get water flowers को वाटर हमें कहाँ देना चाहिए? फ्रॉम the bottom जो रूट्स होती हैं उनकी बॉटम होता है, वहाँ पे हमें फ्लावर्स को वाटर देना चाहिए। तो हमारे इतने क्वेश्चन यहाँ पे now next question हमारा है what happen when the water plant in the morning अगर हम मॉर्निंग में पानी पौधों को देंगे तो क्या होगा? They will grow well वो अच्छी तरीके से ग्रो करेंगे। हमने इसका आंसर लिखा they will grow well उसके बाद है let's write कुछ वो दिए गए हैं आपको यहाँ पे वर्ड्स एंड उसके बारे में लिखना है। जैसे क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट है हमारा write rhyming words for the words given below one has been done for you यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, उनके राइमिंग लिखना है आपने राइमिंग वर्ड्स लिखने हैं। जैसे मॉर्निंग का हमने क्या लिखा? इवनिंग जो आपको पहले से दिया गया था। कार का फार हाई का स्काई हीट का क्या लिखा है? Beat boots mouse were where hair so ये भी हमारा कंप्लीट हुआ। Now next question है words like morning evening watering and in I N G देखिए कुछ वर्ड्स हैं मॉर्निंग इवनिंग और वाटरिंग जिसका एंड कहाँ पे होता है? I N G में होता है। Six more words to which I N G can be added at the end to from a new word form a new word अब ऐसे ही कुछ वर्ड्स आपने लिखने हैं जिसका एंड एंडिंग क्या हो? I N G से हो, ठीक है? आपने I N G वाले end word I N G add करके उनके वर्ड्स बनाने हैं, ठीक है? जैसे फ़र्स्ट हमने बनाया फाइटिंग सेकंड बनाया किलिंग नेक्स्ट एक्सेप्ट था तो I N G लगा के एक्सेप्टिंग बना दिया, उसके बाद burn next question next word था हमारा बर्न बर्न का बर्निंग कर दिया। नेक्स्ट था अमेज अमेज का अमेजिंग कर दिया एंड ड्रिंक का I N G लगा के ड्रिंकिंग कर दिया, ठीक है? तो हमारा ये क्वेश्चन भी यहाँ पे कंप्लीट हुआ। उसके बाद हमारा है next question pick out the silent letters from these words यहाँ पे कुछ वर्ड्स आपको देखो ब्लू कलर्स में दिख रहे हैं ब्लू पेन्स में लिखे हुए दिख रहे हैं। तो कुछ वर्ड्स यहाँ पे दिए गए हैं, उसके जो साइलेंट वर्ड्स उसके अंदर होते हैं, उसे हमने यहाँ पे बताना है। जैसे first H O U R लिखा है, इसको हम हावर तो नहीं पढ़ते ना, इसको हम क्या बोल, बोलते हैं? आर ठीक है आर बोलते हैं। तो इसका एच क्या हो जाता है? साइलेंट हो जाता है। Now next है आफ्टर आफ्टर, आफ्टर बोलते हैं ना, तो इसका टी क्या होता है? साइलेंट होता है। नेक्स्ट है राइट, राइट का R I T right, W क्या हो गया? साइलेंट हो गया, तो डब्ल्यू हम यहाँ पे नोट कर देंगे। नेक्स्ट है के एन आई टी, नीट बोलते हैं हम इसे, इसका के क्या है? साइलेंट है, तो के को हम यहाँ पे लिख देंगे। नाउ नेक्स्ट है नाउ, नाउ का के भी साइलेंट है तो हम यहाँ पे के कर देंगे। नेक्स्ट है knife, K N I F E, तो इसका के साइलेंट होता है तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे? के, जो क्या है एक साइलेंट वर्ड है। नेक्स्ट है रॉन्ग, रॉन्ग का डब्लू साइलेंट किया है, देखो W R O N G है लेकिन हम इसे क्या बोलते हैं? रॉन्ग, तो डब्लू हम यहाँ पे क्या लिख देंगे? साइलेंट वर्ड। उसके बाद है नाइट, नाइट का जी एच जो होता है साइलेंट वर्ड होता है, तो इसका सिर्फ जो वर्ड नाइट है उसमें एन आई टी का ही साउंड आता है नाइट, जी एच क्या हो जाता है? साइलेंट, तो जी एच हम यहाँ पे क्या लिख देंगे? साइलेंट लेटर में। उसके बाद है हाई, हाई का भी जी एच क्या होता है? साइलेंट होता है, ठीक है। उसके बाद डाउट, डाउट का बी साइलेंट होता है, डाबुट नहीं कहते हैं हम इसे, ठीक है, तो हम डाउट बोलते हैं, डाउट का बी क्या है? साइलेंट है, तो हमने साइलेंट लेटर उसके बगल में लिख दिया रेड कलर में। उसके बाद कुड, कुड का भी एल साइलेंट होता है तो एल हमने यहाँ पे लिख दिया। वॉक का एल साइलेंट होता है, वॉल्क नहीं बोलते हम इसे, वॉक बोलते हैं, वॉक का एल साइलेंट होता है तो हमने यहाँ पे इसे लिख दिया। नाउ हमारे जो क्वेश्चन आंसर्स थे क्लास फोर्थ के फिफ्टीन चैप्टर के वाटरिंग राइम्स, इसके क्वेश्चन आंसर थे वो कंप्लीट हुए। सो स्टूडेंट्स आई होप मैंने आपको जितना बताया है आई आप लोगों को समझ आया होगा एंड क्वेश्चन आंसर आपने कर लिए होंगे। नाउ जितने भी आपके um, जितना मैंने आपको यहाँ पे आज बताया चैप्टर फिफ्टीन क्लास फोर्थ का इंग्लिश का यूनिट एट का जो चैप्टर फिफ्टीन है टॉपिक है अ वाटरिंग राइम्स, इसकी एक्सरसाइज हमारी कंप्लीट हो गई है। सो, जितना मैंने आपको यहाँ पे सिखाया, जितना बताया, आप लोग भी उसे नोट नोटबुक में नोट कीजिएगा। नाउ नेक्स्ट हम इसके मिलेंगे, स्टोरी है, बहुत अच्छी सी स्टोरी है, ठीक है, ट्री के बारे में स्टोरी है, बहुत अच्छी स्टोरी है। तो नेक्स्ट जो स्टोरी है वो हम नेक्स्ट डे रीड करेंगे, टुमारो हम उसे रीड करेंगे। सो स्टूडेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट डे, आप लोग भी मेरे साथ यहाँ पे ज्वाइन कीजिएगा। Okay, thank you.